नमस्कार दोस्तों, आइए इस वीडियो में हम जुबिलेंट ग्रुप के तीन स्टॉक्स का डिस्कशन कर लेते हैं। तो इन तीनों ही स्टॉक्स में बहुत गिरावट आ चुकी है, तो हम देखेंगे क्या न्यूज़ चल रही है और इसमें अब हमारी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। तो चर्चा शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूं, इंट्राडे और स्विंग ट्रेडिंग के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप उसे जरूर ज्वाइन करिए। वहां पर हम एडवांस्ड एनालिसिस के बाद सजेशंस देते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हम sebi registered नहीं है और हमारे वीडियोस केवल educational purpose के लिए होते हैं। आप investment से पहले अपने एडवाइजर से जरूर कंसल्ट करिएगा। आइए दोस्तों, अगर मैं जुबिलेंट फूडवर्क्स की बात करूं तो आइए, इसमें थोड़ा सा आर्टिकल निकला था, तो इसमें इनका ये कहा जा रहा था कि ये फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो काफ़ी आ रही हैं और कंपनी का वैल्यूएशन ऑलरेडी बहुत हाई है, मतलब इनकी शेयर प्राइस ऑलरेडी बहुत हाई है when compared with other listed Q S R players. तो इसी की वजह से लोग कह रहे हैं कि इसमें थोड़ा सा डिस्काउंटेड, मतलब आगे शायद कंपनी अपनी ग्रोथ को सस्टेन ना कर पाए। और अगर आप देखेंगे तो इलारा करण तुरानी जी कह रहे हैं कि ये तीन स्टॉक्स को लेके काफ़ी बुलिश है, तो उसमें एक जुबिलेंट फूडवर्क्स भी है। तो आइए देख लेते हैं इनका जुबिलेंट फूडवर्क्स के बारे में क्या कहना है। Significantly gain with the accelerated lifting of COVID nineteen related curbs, तो ये एक अच्छी खबर है। होम डिलीवरीज के बारे में इन्होंने कहा है कम हो सकती है, resumption of offices, but in person dining वहां पे बढ़ जाएगी। तो ओवरऑल चीजें अच्छी होंगी, लोग मॉल्स में जाएंगे, तो मान के चल रहे हैं ये लोग कि इनका अच्छा बिजनेस ग्रोथ करेगा। तो ये एक अच्छी खबर है दोस्तों। बाकी दोस्तों ये सब्सिडरीज हैं उसको लेके मर्ज करने का प्लान कर रहे हैं। नीदरलैंड्स की यहाँ पे देखिए आप फाइट फूड सिस्टम्स हैं, step down subsidiary in Netherlands, तो ये सब ये लोग अपनी मर्जिंग के बारे में भी प्लान कर रहे हैं। बट एनालिस्ट का कहना है कि आपने इसको अभी अपने प्लान को पूरा अच्छे से बताया नहीं है, तो आप पूरा एग्जैक्टली प्लान बताइए कि आप क्या करना चाह रहे हैं। और कुछ जो स्टोर सेल्स की ग्रोथ है उसके बारे में भी इन्होंने अपने अच्छे से बताया नहीं है कि कितने स्टोर्स नए हुए हैं, क्या हुआ है। तो इस वजह से बड़े बड़े जो एनालिस्ट है वो इसका फ्यूचर प्रोस्पेक्ट नहीं समझ पा रहे हैं और इसी वजह से स्टॉक में हमें रेगुलर एक गिरावट देखने को मिल रही है। और स्टॉक ने अपना ये जो था थ्री थाउजेंड का एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट तोड़ भी दिया है। तो मैं इसका अगर फाइव ईयर का चार्ट देखूं दोस्तों, तो अब जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट निकल के आ रहा है वो एक यहाँ पे निकल के आ रहा है। ये आ, ये वाली लाइन अगर मैं बनाऊं, मैं एक बार बना के बता देता हूं आप लोग को, ये वाली लाइन पे अच्छा सपोर्ट अब निकल के आ रहा है ट्वेंटी फोर हंड्रेड। तो आपको दोस्तों किसी भी केस में अगर आप पोजीशन बनाते हैं तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड का स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा और टारगेट्स जो रहेंगे हमारे वो three thousand, thirty three hundred और थर्टी थ्री हंड्रेड के ऊपर अगर ब्रेकआउट हुआ तो स्टॉक फोर थाउजेंड तक जा सकता है एक साल के अंदर। तो आप अकॉर्डिंगली इसमें अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी बनाइएगा।
अब देखिए दोस्तों, ट्रेंड टूटने का यही सब नुकसान होता है। स्टॉक बहुत अच्छे से, ये देखिए इस वाली ट्रेंड लाइन को बहुत अच्छे से फॉलो कर रहा था, बट जैसे ही ये वाली ट्रेंड लाइन टूटी फिर इसमें से रेगुलर गिरावट आ गई। तो इसी तरह कहा जाता है कि जब ब्रेकआउट होता है या ब्रेकडाउन होता है तो स्टॉक में ट्रेंड रिवर्सल के सिग्नेचर, वो कहा जाता है कि ट्रेंड रिवर्सल हो गया। उसका एक एग्जाम्पल आपके संग जुबिलेंट फूड्स भी है। दोस्तों अगर मैं इंग्रीविया की बात करूं तो इन्होंने डाइकेटीन में एक न्यू फैसिलिटी स्टार्ट की है वेरियस ईस्टर्स केमिकल्स प्रोड्यूस करने के लिए। तो ये एक अच्छी खबर थी। उसके बाद स्टॉक भागा भी था बट ग्रोथ को सस्टेन नहीं कर पाया और ये स्टॉक भी काफी टाइम से आप कह सकते हैं गिरावट में ही है। रिसेंट में आठ सौ चालीस का हाई बनाया तो उसके बाद आप देखेंगे ये स्टॉक रेगुलरली गिरता ही जा रहा है। तो एक पाँच सौ बीस का बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, उसको भी स्टॉक ने तोड़ दिया। अब एक जो अच्छा सपोर्ट निकल के आ रहा है वो इसी लेवल के ही पास है। तो यहाँ पे देखिए अब आप ये एक लेवल पे ठीक ठाक एक सपोर्ट यहाँ भी निकल के आ रहा है। एक बार दोस्तों इसको मैं डेली चार्ट पे करता हूँ तो ज़्यादा क्लियर पता चलेगा। तो यहाँ पे देखिए स्टॉक ये पाँच सौ बीस के आसपास एक लेवल था, फिर उसको इसने स्टॉक अभी चार सौ छियासठ के पास है। तो यहाँ पे देखिए ये चार सौ छियासठ, तो स्टॉक ने यहाँ पे भी देखिए यहाँ पे एक थोड़ा सा ये वाली कैंडल का लो बनाया था। तो ये एक एरिया हमारे पास सपोर्ट की तरह है वीकली टाइम फ्रेम में ये एरिया। तो आप दोस्तों ये एरिया आ रहा है तो आप चार सौ पचास का छोटा सा इसमें स्टॉप लॉस मेंटेन करके पोजीशन बना सकते हैं। और जो टारगेट्स निकल के आ रहे हैं दोस्तों इजी, जो हमारा पहला टारगेट निकल के आ रहा है वो पाँच सौ बीस, और अगर स्टॉक ने पाँच सौ बीस के ऊपर ब्रेकआउट दिया तो फिर स्टॉक में हमें नई तेजी देखने को मिल सकती है, जिसमें हम छह सौ पचास तक के टारगेट्स को भी एम करके चलेंगे। तो पाँच सौ बीस और छह सौ, छह सौ पचास हमारे टारगेट्स होंगे और फिर चार सौ पचास मेरा stop loss. Risk to reward ratio अभी इस स्टॉक में काफी ज्यादा बेहतरीन है। और अगर आप देखेंगे दोस्तों तो जुबिलेंट फार्मोवा की अर्निंग्स बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं खराब आए थे इनके रिजल्ट्स। आप अगर यहाँ पे देखेंगे और निर्मल बांग का जी का कहना है कि no respite in near term, results इनके बहुत खराब आए थे। आप इनके रिजल्ट्स देखिए, लॉस पोस्ट किया था कंपनी ने। तो ये सारी चीजें इनको लेके आप कह सकते हैं काफी इनके नेगेटिव्स जा रही हैं। Net loss of five point three four crore, तो लॉस भी रिजल्ट्स भी अच्छे नहीं आ रहे, इसी वजह से एनालिस्ट इसके एकदम अगेंस्ट हो गए हैं और इनको फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स भी इसको लेके थोड़ा समझ नहीं आ रहे हैं कि कैसे ये करेगा। Voluntary withdrawal, continued tapering of COVID related one off deals, pricing pressure in U S generics matters. तो यहाँ पे कहना है, बट कुछ लोग कह रहे हैं कि रेवेन्यूज बॉटम आउट हो चुके हैं, अब हो सकता है यहाँ से बढ़े ही, इससे मतलब इससे अब बुरी हालत नहीं हो सकती, ऐसा कहना है कुछ लोगों का। और ये स्टॉक आपके राकेश झुनझुनवाला झुनझुनवाला जी के पास भी है।
तो फिच ने आप देखिए इनकी रेटिंग्स को, आउटलुक को नेगेटिव बना कर दिया है, तो ये भी थोड़ा सा नेगेटिव चल रहा है। तो सब कुछ नेगेटिव ही चल रहा है और इसी वजह से स्टॉक की प्राइस भी आप देखिए नौ सौ बीस का हाई बनाने के बाद तीन सौ छियानवे हो चुकी है। इसीलिए दोस्तों बिना स्टॉप लॉस के कभी भी ट्रेडिंग नहीं करनी चाहिए। अब इसको अगर मैं फाइव ईयर का चार्ट खोलता हूं दोस्तों, तो यहाँ पे एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था जिसी के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो आप यहाँ पे एक थ्री सिक्सटी रुपीज के स्टॉप लॉस के संग इसमें पोजीशन बना सकते हैं। और जो टारगेट्स रहेंगे दोस्तों वो हमारा पहला टारगेट निकल के आ रहा है वो फाइव हंड्रेड और फिर सिक्स हंड्रेड और फिर सेवन हंड्रेड तक भी स्टॉक जा सकता है एक साल में, अगर सब कुछ सही रहा तो। तो फाइव हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड और सेवन हंड्रेड के हमारे टारगेट्स रहेंगे और थ्री फिफ्टी का स्टॉप लॉस। ये रहेगी इसमें मेरी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप हमें लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। सोशल मीडिया स्पेशली टेलीग्राम पे जरूर फॉलो करिएगा। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।